नमस्कार मित्रों, मैं हूं Ankit Kumar Sahu Rajveer, इलाहाबाद प्रयागराज से। आज मैं बात करने जा रहा हूं the best writers of all time और इन बेस्ट राइटर्स में से मैंने पचास राइटर्स को सेलेक्ट किया हुआ है। ये वेबसाइट से प्राप्त इंफॉर्मेशन के आधार पर है। हम पहले राइटर के रूप में, ड्रामेटिस्ट के रूप में देखते हैं अपने विलियम शेक्सपियर को। विलियम शेक्सपियर के जो वर्क रहे उनमें King Lear, Romeo and Juliet यानी हॉकम अगर आप याद करते हैं, हैमलेट, ओथेलो और किंग लियर इनके बेस्ट वर्क रहे। फ्योदोर दोस्तोवेस्की का जब नाम आता है तो क्राइम एंड पनिशमेंट और डेमन्स इनके बेहतरीन वर्क्स में से याद किए जाते हैं। चार्ल्स डिकेंस आपके विक्टोरियन एज के नॉवलिस्ट रहे और इनका Great Expectation, A Christmas Carol, David Copperfield जो ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है। लियो टॉलस्टॉय का War and Peace and Anna Karenina. Leo Tolstoy का जो वॉर एंड पीस वर्क है ये पूछा जाता है कि किससे प्रभावित, इससे कौन प्रभावित रहा, तो वो थे आपके Mahatma Gandhi, War and Peace से प्रभावित थे। जे आर आर टॉल्किन के जो वर्क्स रहे उनमें the Lord of the Rings और हॉबिट रहे, ये दो वर्क्स उनके काफ़ी महत्वपूर्ण रहे। होमर का इलियाड और ओडिसी इनके काफ़ी महत्वपूर्ण वर्क हैं। इन वर्क्स को आप जब देखते हैं, जैसे कि रोलिंग ने लिखा है, J R Rowling, J K Rowling है और जे आर आर टॉल्किन है, तो don't be confused please. J R जो जे के रोलिंग है उन्होंने लिखा हुआ है जो है हैरी पॉटर सीरीज को। जॉर्ज ऑरवेल का नाइनटीन एटी फोर जिसका जिक्र मैं अपने लेक्चर्स में भी कर चुका हूं और यहाँ भी बताना चाहूँगा, और एनिमल फॉर्म जो जो है एनिमल फॉर्म जो है एनिमल एलेग्री में लिखा गया है। मार्क ट्विन का एडवेंचर ऑफ हकलबरी फिन और adventure of Tom Sawyer Mark Twain के इम्पॉर्टेंट वर्क हैं। एडगर एलन पो, इनका the Raven और दूसरा work the tell the tell tale heart, और उन विक्टर ह्यूगो का Les Miserables, the Hunchback of Notre Dame, ये इनके दो वर्क हैं। एडगर एलन पो का दो the Raven work काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऑस्कर वाइल्ड, ऑस्कर वाइल्ड का के जो वर्क हैं वो हैं the Picture of Dorian Gray, the Importance of Being Earnest and other plays. जब हम बात करते हैं दांते की, तो दांते का ला विटा नोवा और डिवाइन कॉमेडी, जो डिवाइन कॉमेडी अक्सर पूछा जाता है कि who have written Divine Comedy, तो ये बात सीधी सी आती है कि डिवाइन कॉमेडी को दांते ने लिखा। अर्नेस्ट हेमिंगवे के जो बेहतरीन वर्क हैं उनमें है the Old Man and the Sea, Farewell to Arms, इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। आर्थर कॉनन डॉयल के जो वर्क हैं इन्होंने जो है खुफिया टाइप की स्टोरीज लिखी, the Lost World, the Adventure of Sherlock Holmes.
आगे हम बात करेंगे और राइटर्स की और नॉवलिस्ट की, जिनमें है जेन आस्टिन। जेन आस्टिन का Pride and Prejudice, Sense and Sensibility, Emma, ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क हैं। और प्लेटो का, कौन नहीं जानता प्लेटो के वर्क्स को, प्लेटो का रिपब्लिक एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण नॉवेल है, ओ सॉरी वर्क है, नॉवेल नहीं है ये एक वर्क है, सॉरी टू से, एक्चुअली मैं मिसिंग मैंने बोल दिया। और लेसिस एक इनका प्लेटो का दूसरा वर्क है। तो दोस्तों ये वर्क ऐसे वर्क हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं कि ये वर्क किसने लिखा हुआ है। वहाँ पर चार ऑप्शन होते हैं, चार ऑप्शन में से आपको एक चूज करना होता है। मिगल डी कार्वेंटिस का वर्क है डॉन क्विकजोट और एंट्री मिसेस, इनके दो वर्क काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, जिनमें से डॉन क्विकजोट नंबर एक पर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एफ स्कॉट फिट्जगेराल्ड का है ग्रेट गैट्सबाई, क्यूरियस डे, ऐसे करके इनके जो दो वर्क हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अलेक्जेंडर ड्यूमास का the Count of Monte Cristo, the Three Musketeers, the Three Musketeers काफ़ी महत्वपूर्ण इनका वर्क है, जिस पर एक मूवी भी बनी the Three Musketeers. Jules Verne के दो हज़ार League Under the Sea, Journey to the Cedar. Franz Kafka का the Metamorphosis और the trial, ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क हैं, बेहतरीन वर्क हैं। सी एस लेविस का the Lion and the Witch and the Wardrobe, इनके दो वर्क काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। आगे हम बात करते हैं जॉन स्टेनबेक के। जॉन स्टेनबेक का लाइफ बोट और Mice and Man, Mice and Man काफ़ी महत्वपूर्ण वर्क है। ये पूछा जा चुका है कि माइस एंड मैन किसने लिखा है। और एंटन चेखव का एंटोन चेखव का अंकल वान्या और थ्री सिस्टर्स, दो काफ़ी बेहतरीन वर्क हैं। ये वोटिंग के आधार पर देखे गए। जॉन वोल्फगैंग वोन गेटे का फॉस्ट है, the Sorrows of Young Werther है, और अगाथा क्रिस्टी के दो work the Murder of Roger Ackroyd और मिरर क्रैक्ड, ये इनके वर्क हैं। चार्ल्स डिकेंस मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि चार्ल्स डिकेंस का ओलिवर ट्विस्ट रहा हो या तो फिर आप ग्रेट एक्सपेक्टेशन रहा हो। इसी तरह Lewis Carroll Alice Adventure in Wonderland जो मूवी भी एक बन चुकी है, थ्रू the looking glass भी इनका एक वर्क है। जेम्स जॉयस ने यूलिसिस लिखा नाइनटीन ट्वेंटी टू में, जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक को फॉलो करता है। और रे ब्रैडबरी का है work Something Wicked This Way Comes और फ्रेंच हैरिस्ट फोर फाइव वन, इनके दो वर्क हैं। Robert Louis Stevenson Strange Case of Doctor Jekyll and Mister Hyde, Treasure Island, दो वर्क इनके काफ़ी बेहतरीन हैं। और ब्रदर ग्रिम्स के Snow White and Rose Red, rumps Rumpelstiltskin, आपने स्नो वाइट का नाम जरूर सुना होगा कि ये किसने लिखा है। H G Wells the Time Machine और Abbott and Costello Meet the Invisible Man, the Invisible Man और टाइम मशीन इनके काफ़ी महत्वपूर्ण वर्क हैं। और सोता रुस्तवेली का the Knight in the Panther Skin, Le Corbusier, दो वर्क इनके काफ़ी महत्वपूर्ण हैं जो देखे जाते हैं।
दोस्तों ये वर्क्स आप बस रिमेंबर रखें कि हाँ ये एक सीरीज है जो आप याद रख सकते हैं, लॉन्ग टाइम तक इनको रिमेंबर रख सकते हैं कि एक्चुअली में ये इनके इनके वर्क्स हैं। अगर आपके सामने ऑप्शन पड़ता है तो आप उसको तुरंत पुट कर देते हैं। अल्बर्ट कैमस का नाम आता है जब अल्बर्ट कैमस जो है तो इनका प्लेग और the stranger और विलियम फॉकनर का the sound and fury, as I lay dying, इनके दो वर्क काफ़ी महत्वपूर्ण हैं एक्चुअली में। ये जो जो भी वर्क्स रहे जैसे हैंस क्रिश्चियन एंडरसन का the little mermaid, the ugly duckling और हरमन मेलविल का मोबी डिक बहुत ही पूछा जाता है किसने लिखा है, और बेनेटियो सेरेनो, दो इनके वर्क काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अगले जो हम बात करने जा रहे हैं दो और वर्क्स हैं, जैसे थर्टी सेवन थर्टी एट तो आपने देख लिया, अब देखते हैं thirty nine and forty. Rudyard Kipling the Jungle Book जो आप बिल्कुल परिचित हैं, और किम इनका दूसरा, और रोल्ड डाल का विली वोंका and the chocolate factory, Chitty Witty Bang Bang, ये सारे ऐसे वर्क हैं। एक्चुअली में ये मॉडर्न राइटर हैं रोल्ड डाल, और रुद्यार्ड किपलिंग तो आप जानते ही हैं। Gabriel Garcia Marquez one hundred years of solitude और ऑटम ऑफ the patriarchs, और मैरी शैली का फ्रैंकेनस्टीन का नाम किसने नहीं सुना होगा, और सन ऑफ फ्रैंकेनस्टीन, इनके दो बेहतरीन वर्क हैं। मैरी शैली पीबी शैली की वाइफ थी। दो और देखते हैं हम, फ्रेडरिक नीत्से नीत्से फ्रेडरिक नीत्से का on the genealogy of morals, thus spoke Zarathustra Zarathustra. Actually में इनके दो वर्क हैं। और चार्ल्स डिकेंस के बारे में मैं बता ही चुका हूं। एक्चुअली में ये रैंकिंग है वोटर्स द्वारा दी गई हुई कि कौन राइटर कब का है, कितना महत्वपूर्ण है, कितने वोट्स मिले। सोफोक्लीज का एडिपस the king और इलेक्ट्रा, एडिपस the king और इलेक्ट्रा का जिक्र जरूर होता है, ये किसके वर्क हैं, सोफोक्लीज के हैं। और स्टीफन किंग का है पेट सेमेट्री और क्रीप्सो, इनके दो वर्क हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। सोफोक्लीज के ओडिपस the king और इलेक्ट्रा जो है सिगमंड फ्रायड की थियरी में भी आते हैं। Virginia Woolf to the lighthouse और मिसेस डॉलावे दो वर्क इनके बेहतरीन वर्क में से जाने जाते हैं। और हरमन हेस का सिद्धार्था और स्टेप वोल्फ, इनके दो वर्क बेहतरीन हैं जिनके लिए इनको अड़तालीस रैंक प्राप्त हुई। और अंतिम जो दो आपके बेहतरीन फिगर्स हैं उनके बारे में हम ज़रूर देख लेते हैं, और वो हैं आपके सामने वोल्टेयर जिन्होंने लिखा कैंडिड, और जेयर और T S Eliot the Waste Land and the love.